नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good living channel पे और भाई मैंने दो दिन से काफ़ी सारा काम किया gardening का। बहुत सारे पौधों की कटाई छटाई की, ये नई नई स्टेम्स लगाई हैं पर्सलिन portulaca की, इनकी सफ़ाई कर करा के और जो भी सूखे पत्ते निकले उनको मैंने फेंका नहीं, गुड़ाई के साथ साथ उनको इस्तेमाल भी किया और प्रूनिंग की इनकी और जो आपको बीच में पत्ते गिरे हुए दिख रहे हैं ये भी गमले हटा के मैं सारे इकट्ठे करूँगी और अगर जो क्रश होंगे, सूखे हुए होंगे तो तो मिट्टी में मिक्स कर दूँगी, नहीं तो फिर मैं जो भी नए पौधे लगाऊँगी बेस में इनका इस्तेमाल कर लूँगी। तो बिल्कुल दोस्तों ये कोई फेंकने की चीज़ें नहीं है। तो ये देख ही लो मेरा काम भाई। <laughs> दो तीन दिन से मैं लगी हुई थी। तो साथ साथ गुड़ाई के साथ साथ मैंने छोटी छोटी सी ना स्टेम्स भी लगा दी है ताकि ऊपर की तरफ अगर प्लांट बढ़ रहा है तो नीचे ये जो हमारे फूलों वाले पौधे हैं garmiyon ke, ये सारा का सारा पोट कवर कर ले। इस साइड ये छोटे वालों में तो मैंने लगा दी, कटाई छटाई कर दी और ये ऊपर वाले भैया भी रह गए हैं, इनकी कटाई छटाई मैं देखो कब करूँगी। और जो जो दोस्तों स्टेम्स निकलती जा रही हैं अच्छी लगाने वाली, उनको भी मैं बेकार नहीं जाने दे रही, उनको भी मैं साथ के साथ लगाती चली जा रही हूँ। कोई किसी को कहीं लगा दे रही हूँ, किसी को कहीं। तो बस यही साफ़ सफाई मेरी चल रही है और कुछ साफ़ सुथरा सा आपको लग रहा होगा, लेकिन इसके पीछे वाले जो प्लांट है ना उनकी मुझे अभी कटाई छटाई करनी है, जैसे कि ये है। अब ये वाला हिस्सा रह गया है, दो तीन हिस्से मैंने ख़त्म कर लिए हैं क्योंकि प्लांट है बहुत सारे, एक दिन में तो देखो होता नहीं है काम। और नहीं दोस्तों ये कोई जल्दबाजी का काम है कि किसी को पकड़वा के हम करवा दें फिर वो गल, गलत सलत करेगा। एक जो खुद काम होता है ना बड़ा आराम से और तसल्ली से होता है वो, कि अब ये देखो जितने पत्ते ये झड़े हुए गिरेंगे है ना, कोई और होगा तो इनको फेंक देगा है नी, और हम होंगे तो इनको इस्तेमाल भी करेंगे। और garden को साफ़ सुथरा रखने के साथ साथ जो भी कटिंग लगती जाएंगी कि लगाने लायक है उनको भी हम बेकार नहीं जाने देंगे, उनको भी हम साथ साथ लगाते जाएंगे। क्योंकि देखो सर्दियों के जो फूल हैं वो तो अब चले ही जाएंगे, लेकिन जो हमारा evergreen garden है और जो फ्री ऑफ कॉस्ट प्लांट हम अपने आप से बना सकते हैं बिना इन स्टेम्स को बेकार किए, तो उनको भी आपको साथ साथ लगाते जाना है। और ये वीडियो दोस्तों कोई एक प्लांट के ऊपर नहीं है, ये सिंपल इन्फॉर्मेशन है gardening की कि जब भी आप garden की साफ़ सफाई करते हैं या किसी से करवाते भी हैं तो आपने जो भी आपकी स्टेम्स निकल रही हैं लगाने लायक और जिस भी तरीके से आप पौधा लगा सकते हो, चाहे बीज के जरिए लगाओ या स्टेम के जरिए लगाओ, तो वो भी आपने साथ साथ लगाते जाना है।
अब जैसे कि मेरे पर्सलिन portulaca के जो पुराने प्लांट थे, कुछ तो मैंने साफ़ कर रखे थे, कुछ जो रह गए थे उनकी जब मैंने कटाई की, क्योंकि दोस्तों कटाई करनी उनकी इसलिए भी ज़रूरी है, फूल तो उन पे भी आ जाएँगे, स्टेम तो निकलेंगी, लेकिन कटाई छटाई के बाद जो एक बढ़िया सी ग्रोथ होगी ना प्लांट की, किसी भी प्लांट की, तो वो और ज़्यादा अच्छी होगी। और दूसरा हमें नई नई स्टेम भी लगाने को मिल गई। और जब भी आप कटाई छटाई करते हो तो फूल ज़्यादा आते हैं, और जो नई स्टेम लगाते हो तब भी वो ग्रो करके ज़्यादा ही फ्लावरिंग देती है, बजाय कि पुरानी के। और जैसा कि अब बाहर का मौसम आ ही जाएगा तो बस ये सारे जो पौधे हैं जिनकी अभी कटाई छटाई हुई है चाहे नहीं हुई है, ये अपनी ग्रोथ ज़रूर दिखाएँगे। और अगर आप इनकी साफ सफाई अभी से करनी शुरू कर देते हो, कटाई छटाई शुरू कर देते हो, तो फिर आप इनकी ग्रोथ देखना। और यही टाइम है दोस्तों आ, मार्च का कि हम पौधों में खाद वगैरह डालते हैं, क्योंकि साफ सफाई करने के बाद फिर टाइम आता है इनको खुराक देने का। तो कटाई छटाई के बाद जब आप सोचते हो कि अब क्या देना चाहिए, ग्रोथ पे आएँगे प्लांट, तो आपको खाद का भी इंतजाम करना चाहिए। खाद में कोई भी हो सकती है, आपकी काउडंग मैन्योर हो सकती है और वर्मी कंपोस्ट हो सकती है, कोई भी जो भी कई अब तो मार्केट में भी बैग अवेलेबल हैं, हो सके तो आसपास से ही जुगाड़ किया करो, डेयरी वगैरह वाले होते हैं जो। और ये देखो सब पे साइन बने हुए हैं ग्रोथ के, छोटे छोटे से पत्ते निकलने शुरू हो गए हैं जो कि सारे झड़ गए थे। ये देखो छोटे छोटे से ना फुटाव अब शुरू हो गए हैं, पता नहीं कैमरे में आपको बहुत अच्छे से दिख रहे हैं नहीं दिख रहे, ये देखो है ना, दिख रहे हैं ना छोटे छोटे पत्ते। तो इसका मतलब जितने भी आपके पुराने पत्ते थे अगर वो झड़ने होंगे तो झड़ जाएँगे, और नहीं तो कटाई छटाई के बाद आप नए नए प्लांट्स को लगाओ, नई नई कटिंग्स को लगाओ। जैसे मैं साथ साथ लगाती जा रही हूँ, मैं आपको बता रही थी, और कुछ की कटाई छटाई कर रही हूँ मैं। और अगर आपके पास खाद अवेलेबल हो तो भाई साथ साथ वो भी डालते जाओ, फिर दोबारा क्यों काम करना। तो बस यही का वीडियो था और यही मुझे आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करनी थी। और बस सारे के सारे प्लांट अब अपना ग्रोथ साइन दिखा रहे हैं। और कुछ प्लांट्स दोस्तों ऐसे हैं कि एवरग्रीन होते हैं, लेकिन वो फ्लावरिंग सर्दियों में करते हैं, ऐसे हमारे कैलन कोई के हैं, इनकी भी आप नई नई कटिंग लगा सकते हो, ये प्लांट बहुत सुंदर लगते हैं। और इन सब की भी मैं अभी कटाई छटाई करूँगी, इनका भी नंबर आने वाला है जल्दी। और आप भी बताना आप garden में अपने क्या क्या कर रहे हो। और ऑरेंज ट्रम्पेट वाइन के हाल देख लो भाई, बिल्कुल सूखी हुई है <laughs> लेकिन अभी थोड़े दिन में देखना इस पर फुटाव शुरू हो जाएगा। एक तो दिखाई थी मैंने, बिल्ली ने तोड़ी रखी है, लेकिन हरी है वो, स्क्रैच करके देखी तो। और ये सारे भी सब ठीक हो जाएँगे बिल्कुल, ये पोर्शन ना बिल्कुल हरा भरा हो जाएगा। और इस तरफ जब मैं आऊँगी, जो भी पत्ते हटाने वाले होंगे या जिसको प्रूनिंग की जरूरत होगी, फिर मैं वो भी कर दूंगी। और ये देखो ये भी सारे खूब अच्छे चल रहे हैं प्लांट। तो बस आपके साथ यही शेयर करना था कि भाई जो भी आप कटाई छटाई कर रहे हो उसका जो वेस्ट निकलता है उसको आपने नहीं फेंकना है। और जिन प्लांट्स को आपको लगता है ना बिल्कुल ग्रोथ नहीं हो रही है, अभी आप थोड़े दिन में देखना उनमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी।
बस ये मेरा भी देखो garden, जैसे जैसे टाइम मिलता जाता है दिन में मैं कर ही देती हूँ कुछ ना कुछ, क्योंकि दोस्तों जो वीडियो बनाने का काम है ना वो तो एक अलग है चलो, लेकिन जिसको जिस काम में मज़ा आता है ना, जो पैशन होता है उसका उसका इस बात से कोई मतलब नहीं होता कि <laughs> कोई देख रहा है, आपको पसंद कर रहा है, नहीं कर रहा है, उसका इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। अगर आप अपने काम को पसंद कर रहे हो, चाहे आपको कोई एडमायर करे नहीं करे, आपकी दिली तसल्ली होती है उस काम को करने से। और बिल्कुल आप मेरे काम में, मेरे इस बात से या इस काम से एग्री करते होंगे, क्योंकि जिस काम में दोस्तों दिल लगता है ना, फिर आदमी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा। और बस आप अपना डेली का काम करते हो। और बस ये देखो नींबू पे भी अच्छी ग्रोथ आ गई है, फूल भी बनने लग गए हैं। पीछे मैंने इसमें खाद वगैरह भी डाली थी, और अभी भी आगे से ना पीछे बारिश सी हुई थी ना तो खाद सारी गिल्ली हो गई थी। अभी जब वो एक दो दिन में और अच्छे से सूख जाएगी तो मैं उसको बकेट में भर भर के फिर मैं पीछे इस तरफ ले आऊँगी और इन plants में डालना शुरू कर दूँगी। अभी मैंने देखा तो गिल्ली थी वो, थोड़ी सी थोड़ी सी और सूख जाए, क्योंकि खुले में रखी हुई है वो, बरसात वगैरह आती है तो भीग जाती है। लेकिन देखो इन plants को भी सबको अब खाद की ज़रूरत है। सफाई सी तो मैंने कर दी है इनकी, लेकिन फिर भी अभी खाद डालनी बाकी है, जिस जिसमें मुझे ज़रूरी लगेगी ना। गुलाब में तो मैंने डाल दी थी, आपके साथ शेयर भी किया था ये वीडियो। ये कश्मीरी रोज़ के गुलाब हैं, सॉरी कश्मीरी रोज़ है, कश्मीरी रोज़ के गुलाब नहीं, प्लांट है गुलाब के, तो इनमें तो मैंने डाल दी थी। और अब जब इन सभी पौधों को ज़रूरत है तो इनमें भी डालनी बनती है, तो इन सब में भी मैं डाल दूंगी जितनी जिसमें डलेगी। और ये तो मैंने आपको दिखाया ही था कि ये बिल्ली ने तोड़ दिया था गमला, इसको भी मुझे ट्रांसप्लांट करना है। और इसमें दोस्तों बिल्ली वाले टूटे गमले में ना बहुत सारी मैंने कटिंग लगा रखी थी, सारी चल पड़ी थी वो, और टूटने के बाद फिर वो बस होगी ख़राब सी। और देखो इनकी मैंने कटाई छटाई कर दी थी। और इस टाइम दोस्तों आप किसी भी प्लांट की कटिंग लगा सकते हो, किसी भी प्लांट की, जिसकी भी आप लगाओगे, इन क्रोटन्स की लगाओ, किसी की लगाओ। ये देखो मैंने पीछे बोगनविला की लगाई थी ना, ये भी चल पड़ी। तो इस टाइम आप जिस भी पौधे की कटिंग लगाओगे ना, थोड़े दिन में ही आप देखोगे उस पर ग्रोथ जरूर आएगी और ग्रो करना वो शुरू हो जाएगी। तो बस ध्यान रखो कि आपने कौन से प्लांट को अपने मल्टीप्लाई करना है और किसकी कटाई छटाई करनी है, किसकी कटिंग लगने लायक है, बस यही बातें। और जब मैं खाद लाऊंगी तो इन सब में धीरे धीरे से डालती चली जाऊंगी, जितनी हो सकती है मैं कटाई छटाई कर देती हूँ दिन भर में। और बस और evergreen plant दोस्तों मुझे ज़्यादा अच्छे लगते हैं सीजनल प्लांट की बजाय, क्योंकि हमेशा आपका साथ देते हैं। भले ही सर्दियों में थोड़े टाइम ग्रोथ रुक जाए, लेकिन आपके प्लांट प्रूनिंग के बाद, अच्छी देखभाल के बाद इतने सुंदर तैयार हो जाते हैं, खूब सुंदर। और ये बोगनविला की देखो कटिंग दोनों तैयार हो गई है, ये देख रहे हो ना नए नए पत्ते हैं ना। और इसमें दोस्तों पीच कलर की है ये बोगनविला, और जो ये कटिंग तैयार हुई है ना, ये शायद है भाई रेड कलर की है शायद ये। और इसकी भी करनी है अभी कटाई छटाई इन सब की भी। तो बस उम्मीद है आप भी यही काम कर रहे होगे जो मैं कर रही हूँ। और इस टाइम आप गोरी चोरी की कटिंग लगा सकते हो, येलो बेल्स flowering plant जिसको बोलते हैं, हिबिस्कस की लगाओ, कनेर की लगाओ, मतलब पता नहीं इतने नाम मुझे जो दिख रहे हैं मैं बोल रही हूँ, लेकिन किसी भी पौधे की आप कटिंग लगा सकते हो और नए नए plants आप तैयार कर सकते हो। और बस मेरा garden तो खैर आप देख ही रहे हो, और मुझे बताना आप gardening में क्या क्या कर रहे हो। और बिल्कुल दोस्तों ये मौसम ऐसा है कि आपके गर्मियों तक तो ना अप्रैल मई तक तो इतने सुंदर प्लांट तैयार हो जाएंगे अगर आप अभी लगाने लग जाते हो। और स्टेम कटिंग दोस्तों इतना इजी मेथड है, इसमें किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है और बहुत जल्दी से कटिंग पे ग्रोथ आ जाती है। तो मुझे लगता है कि सबको ये कटिंग लगाने वाला मेथड ज़रूर सीखना चाहिए। थोड़ा सा टाइम लगेगा हाथ साफ होने में, लेकिन आपको अगर एक बार ये आ गया ना तरीका, तो बस फिर आप किसी भी पौधे की कटिंग लोगे और वो लगा लोगे। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा। और भाई मैं भी साफ सफाई में लग रही हूँ garden के, और बस आप भी लग रहे होगे। और इस टाइम करने को बहुत सारा काम होता है दोस्तों, क्योंकि ना इस टाइम गर्मी है ना सर्दी है।